कॉंग्रिस के विरिष्ट नेता हर्मन दीप सिंग विर्क ने गुम्तलागडू गाउं से चुनावी बिगुल फूग दिया है इसको लेकर पिहोवालके के गाउं गुम्तलागडू में गाउं के मोजिस लोगों ने पंचैती तोर पर एक बैठक का आउजन किया बैठक में सरुसमत्ती से फैसला लिया कि गाउं के युवा कॉंग्रिस नेता हर्मन दीप सिंग विर्क को विधारसबा चुनाव में समस्त गाउं अपना समर्थन और सयोग देगा बैठक में गुम्तला के देरा फत्य सिंग वे अन्य देरों के निवासियों ने एक मत से हर्मन दीप सिंग विर्क को समर्थन का आशिर्वाद दिया और गाउं के लोगों ने पंचैती तोर पर फैसला लेते हुए ये बात भी कही कि इस बार के चुनाव में किसी भी बहरी विक्ति को प्रदाश नहीं किया जाएगा यदि बहरी विक्ति को टिकेड मिलता है तो वे विरोध सवरूप मद्दान नहीं करेंगे लोकल होने के नाते हुए हर्मन दिप सिंग विर का पूर्जोर समर्थन मिलने पर वरिस्स कौंगर सेंधा हर्मन दिप सिंग विर के अपने गाउं गुमतलागडू के लोगों को संबोधित करते हुए उन्हें कहा कि ये पल मेरे लिए आती भावुख पल है आज मेरे गाउं के मेरे अपनों दौरा मुझे जो आशीरवाद दिया गया है उसका मैं आजीवन डिनी रहूंगा इस भावुक पल के मेरे पास शब नहीं है कि मैं अपने बुज़ुर्गों और नोजवार साथियों का किस तरह से धन्यवाद करो उन्होंने कहा कि वैसे तो अपने पन और आशीरवाद का दुनिया में कोई मोल नहीं होता फिर भी मौका आने पर वही सकर्ज का रिन जुरूर उदारने की कोशिश करेंगे उन्होंने कहा कि दशक पहले तक पिहुआ हलका आपसी भाईचारे की मिसाल हुआ करता था सबसे ज़्यादा विकास कारे भी पिहुआ में हुआ करते थे लेकिन इन दस वर्षों में पिहुआ हलका हर लिहाँ से पिछड़ता चला गया कुछ पार्टियों के सत्ता के खेल ने गाउं के अंदर दुलाने पैदा करती जिससे आपसी भाईचारा खराब हुआ है उन्होंने का कि राजनीती में प्रतिसपरदा होनी चाहिए ना कि द्वेश की भावना अब समय आ गया है जब जन्ता के आशीरवाद से प्रतिश में कॉंग्रेस का राज कायम होगा कॉंग्रेस की जीत के बाद प्यहोवा हलका विकास की नई उन्चाईयों को छुएगा उनने का कि जन्ता के आशीरवाद से उनका बेटा उनका भाई हर्मंदीप सिंग विर्क एक बड़ी जीत हासिल कर एक एत्यासिक पवित्र सरस्वती नगरी को विश्व के मान्चित पर लेकर जाएगा इसावसे पर परमजी सिंग चठा, पूरु बलोग परदान कॉंगर्स बलविंदर वड़ाच, गुरविंदर सिंग वड़ाच, पूरु सरपंच, मुक्तियार सिंग, जोगिंदर सिंग, जस्बीर सिंग, चतर सिंग, वजीर सिंग, नवरिंदर सिंग, गुर्भजन मैंने बाद हर्याना विदानसभा के चुनाव हैं और मैंने कॉंग्रेस टिकट के लिए अपलाई किया हुआ है मैं पिछले 15-16 साल से कॉंग्रेस पार्टी से जुड़ा हूं और मैं यह समझता हूं कि मैंने कॉंग्रेस टिकट पे अपलाई करा और आज मैं इस मुकाम पे पह जहां मेरा सारा कुछ यहां जीवन निकला तो उस परवार के बीड़ा मैं कुछ नहीं हूँ इस करके आज हमारे सारे गुंतला परवार ने मीटिंग बुलाई थी और मैंने उन सबसे समर्थन की अपील करी है कि आप सब मेरा आने वाले चुनाव में समर्थन दो और मेरी अप आशन दिया है कि हम कंदे से कंदा मिलाके तेरे साथ हैं और तेरे को टिकट भी दिलवाके लाएंगे और तेरे को चुनाव विजित वाएंगे तो मैं सब का दन्यवाद भी करता हूँ कि उन्होंने मेरा होसला बढ़ाया और मैं ये कहना चाहता हूँ कि आज एक ही अवाज है जनता में कि हमारे इलाके का जो नुमाइंदा होना चाहिए वो हमारा यहां का लोकल होना चाहिए तो इस पर भी सारों ने सहमती जिताई है तो मैं अपने पूरे पेवा लाके को विशव के महनचितर में पहुंचाऊंगा तो आने वाले विदांसभा चुनाव में लोगों से यही अपील करूंगा कि आपने दस साल का बाजपागा राज भी देखा है और उससे पहले दस साल कांग्रेस का राज जिसमें मुख्यमं के राज में सिर्फ जुमले और गोशनाई तक सिर्फ सीमित रही बीजेपी आज भी हमारे मुख्यमंत्री नाइब सैणी जी सिर्फ गोशना मंत्री तक सीमित हैं कोई विकास कारेया इन दस साल में बीजेपी ने नहीं किया तो आज लोग कॉंग्रेस की और देख रहे हैं और आने वाले समय में जैसा लोगों का रुजान है निश्ची तोर पे बुपेंदर सिंग हुड़ा जी के नेतरतों में कॉंग्रेस की सरकार बनने जा रही है मेरा तो यह है कि जो भी चाहिए कोई भी पार्टी हो सब को यहां के स्थानियां नेता को टिक्ड़ देनी चाहिए और कांगरसे तो मेरी अपील है पूर जो यहां के निता है उनको टिक्ट दी जाए और जो भी मेंती है उसको टिक्ट मिले और हर्मन सबसे जैदा मेंती आप भी जानते ही हो यहां विचर रहे हो कई सालों से तो मैं तो यहीं चाहता हूँ कि इसको टिक्ट मिले और इसको सारी हर्मन दीव सिंग विरक जो पिछले बहुत सालों से संगर्स कर रहे हैं बच्पन से ही इनको शाओ था और उन्हों ने ये आब अब इस टेम जो आगे आवाने वाला विदानसभा के चनाव है उसके लिए मैं हम शुरू करती है हमने यहां अपने नीरतारी वड़ाई फार्म जो उसका नान का परवार है सारा ये गुम्थरा एरिया सारा तो वहां बलाके सारे वहियों के साथ सब को इपील की है कि इसका साथ दिया जाए और सारे ने बहुत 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 आपने उनका सारे संगत का तानौत किया है और आने वाले समय ने साथ दिया है कि इनक आरे बद्चट के साथ हैं और अपना गौम का अपने शैर का अपने लाके का आदमी चुने और जो आपके काम आए जाए